नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, एक रीसेंट डेवलपमेंट में DRDO के द्वारा अपनी एक नई मिसाइल का टेस्ट किया गया है। इस मिसाइल का नाम है supersonic missile assisted release of torpedo. ये एक काफी अलग तरह की मिसाइल है जिसका टेस्ट DRDO ने आज दिन तक मात्र दो बार किया है। इसका जो पहली बार टेस्ट किया गया था ये दोस्तों पिछले साल की बात है, लगभग अराउंड अक्टूबर के आसपास इसका टेस्ट किया गया था और अब इसका दूसरा टेस्ट हाल ही में जस्ट कल ही की बात है जब इसको सक्सेसफुली यहां पे टेस्ट फायर किया गया है। और इसके साथ ही में DRDO ने यह भी अनाउंस किया है कि इस मिसाइल के टेस्ट के बाद जो Indian Navy की anti-submarine warfare की कैपेबिलिटीज हैं उसमें काफी ज्यादा बढ़ोतरी हमें देखने को मिल सकती है। आप यहां पे देख सकते हैं DRDO successfully test the long range supersonic missile assisted release of torpedo. उसके बाद आप ये भी देख सकते हैं DRDO का ये ट्वीट है, Supersonic Missile Assisted Torpedo System successfully tested from Dr. APJ Abdul Kalam Island in Odisha. बात करेंगे कि ये वाला जो टेस्ट है ये बाकी मिसाइलों से अलग क्यों है, क्या इसमें खास बात है, और इसके अलावा जो ये वाला टेस्ट है हमारी Indian Navy की क्षमताओं को किस तरीके से बढ़ाता है। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग मुझसे कहीं और जुड़ना चाहते हैं या फिर Unacademy ऐप पे, तो ये वाला हैंडल है उसका इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं। ऑल्सो शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा कि Unacademy का जो सालाना प्राइस हाइक है वो होने वाला है सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को। अगर आपने अभी तक सब्सक्रिप्शन को परचेज नहीं किया है and you are still thinking, so please go ahead and buy the subscription now, because 16 तारीख को जो जीएस के प्राइस हैं वो 2000 से बढ़ने वाले हैं और कॉम्बो के जो प्राइस हैं वो रुपीज 3000 से बढ़ने वाले हैं। इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि अगर आपको यहां पर डिस्काउंट्स चाहिए तो ANIUPSC कोड का इस्तेमाल कीजिए, जिसके चलते आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और 20 बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इसके साथ ही में ये वाले खास बैचेस हैं जो कि आपके लिए शुरू करवाए जाएंगे। एनसीईआरटी बैचेस 22 और 23 के बच्चों के लिए अलग से बेसिक बैचेस भी शुरू करवाए जाएंगे। साथ ही में एक मेजर अनाउंसमेंट है मेरे द्वारा, फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर यानी कि कल से हम लोग साइंस एंड टेक का एक बैच शुरू करने वाले हैं, जिसमें कि मेंस ओरिएंटेड आपका जो तैयारी है वो करवाई जाएगी। इसके अलावा अगर आप लोग आने वाले UPSC CSE mega combat में हिस्सा लेते हैं तो आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप जीतने का मौका मिल सकता है। इसमें भी एनरोल करते टाइम आपको कोड पूछा जाएगा तो आपको कोड लगाना है ANIUPSC का, right. So as you can see over here, the DRDO on Monday tested a long range supersonic missile assisted torpedo. तो इसमें दो तीन चीजें हैं आपको ध्यान रखनी होंगी। पहली बात तो कि इसकी रेंज जो है वो लॉन्ग रेंज है। दूसरा, इसकी जो स्पीड है वो एक सुपरसोनिक स्पीड से ये ट्रैवल करता है। जो टेस्ट है इसको किया गया था व्हीलर आइलैंड इन ओडिशा से, जिसका कि नया नाम आपको मालूम होगा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड उसको बोला जाता है। और यहां पर DRDO के एक अधिकारी हैं, उन्होंने कहा है the weapon system is being developed by DRDO for the Indian navy, यानी कि प्रमुख रूप से ये पूरा का पूरा जो आपका सिस्टम है ये भारतीय नौसेना के लिए बनाया जा रहा है। बिफोर we move forward पहले देख लीजिए कि डॉक्टर अब्दुल कलाम आइलैंड की जो लोकेशन है वो कहां पर है। As you can see over here, ये ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। It is located very close to the to the capital of Odisha, that is Bhubaneswar. और ये एक आइलैंड है off the coast of Odisha, approximately 150 kilometre की दूरी पे लोकेटेड है फ्रॉम भुवनेश्वर। यहां पर india की जो integrated test range missile testing facility है वो लोकेटेड है and it therefore serves as the testing facility for most of India missile. जितने भी आपने मिसाइल्स की टेस्टिंग हम लोग सुनते हैं, खबरों में आती हैं, समाचार में आती हैं कि DRDO ने यहाँ पे ये टेस्ट किया, वो टेस्ट किया, तो दोस्तों मैक्सिमम जो आपके टेस्ट हैं वो बेसिकली इसी आइलैंड से करवाए जाते हैं। इसकी लोकेशन को आप लोग यहां से भी ध्यान रख सकते हैं कि ये कलकत्ता से भी काफी नजदीक है और ये बेसिकली आपका बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। Now coming to the test, जो ये सिस्टम है इसको एक नेक्स्ट जनरेशन का missile based stand off torpedo delivery system कहा जाता है और सिस्टम को इस तरीके से डिजाइन किया गया है जिसके चलते हमारी जो anti-Submarine warfare कैपेबिलिटीज है वो काफी ज्यादा बढ़ सकती हैं अगर हम लोग एक नॉर्मल torpedo का इस्तेमाल करते हैं। I am sure आपको अभी तक कुछ चीजें समझ नहीं आई होंगी कि किस तरीके से मिसाइल काम करती है। उसको समझने के लिए मैं थोड़े से बेसिक्स में जाना चाहूंगा। नॉर्मली क्या होता है कि एक पनडुब्बी के पास अटैक करने के पास जो वेपन्स होते हैं वो इस तरह के वेपन्स होते हैं। अगर आपने कुछ मूवीज में देखा होगा, फॉर एग्जांपल एक मूवी आई थी द गाजी अटैक के नाम से, उसमें दिखाया गया था किस तरीके से कि जो पनडुब्बियां हैं वो यहां पर टॉर्पीडोज का इस्तेमाल करती हैं एक दूसरे को अटैक करने के लिए। तो ये जो टॉर्पीडोज होते हैं ये बेसिकली आपकी पनडुब्बी के ही अंदर से फायर करे जाते हैं, लेकिन torpedo को केवल अंदर से ही फायर नहीं किया जा सकता है, torpedo को आप लोग सरफेस के ऊपर से भी फायर कर सकते हैं। इसकी डेफिनेशन को ध्यान से पढ़ेंगे। It is an under water ranged weapon launched above और below the water surface, self propelled towards a target and with an explosive warhead. इसके आगे एक एक्सप्लोसिव वॉरहेड लगा होता है। इट इज नॉट नेसेसरी कि इसको आप लोग जो है पानी के अंदर ही लॉन्च करेंगे, पानी के बाहर भी आप इसको लॉन्च कर सकते हैं और ये आगे जाकर के किसी सबमरीन को हिट कर सकती है। कभी कभार ये किसी सबमरीन के केवल बाजू में हिट करती है, वहां पे जाकर ब्लास्ट करती है, सो that वो उसको एक काफी बड़ा डैमेज कर सके। नाउ ये वाला जो हमारा स्मार्ट टेस्ट किया गया है ये सिग्निफिकेंट इसलिए बन जाता है बिकॉज नॉर्मली अगर आप देखेंगे जो टॉर्पीडोज जो कि हम लोग अंडर वाटर से ही फायर करते हैं उनमें एक सीमित रेंज होती है, उनकी जो रेंज होती है वो काफी कम होती है और इसीलिए वो ज्यादा दूर के टारगेट को हिट नहीं कर सकते हैं। काफी पहले की बात है, आज से लगभग पांच छह साल पहले की बात है, 2015-16 के आसपास की बात है, DRDO ने अपने ऊपर एक नया प्रोजेक्ट ले लिया कि हम लोग इस तरह की कैपेसिटी को बिल्ड करना चाहते हैं जिसके चलते हम लोग जो टॉर्पीडोज हैं उसकी रेंज को बढ़ाएं और उसको किस तरीके से बढ़ाएंगे अगर हम लोग उसकी फायरिंग जो है वो एक मिसाइल की मदद से करते हैं। नाउ जो स्मार्ट टेस्ट है ये बेसिकली इसी चीज को इंश्योर करता है। The smart system comprises a mechanism by which the torpedo is launched from a supersonic missile system, जिसमें कि इस तरीके से मॉडिफिकेशंस करी गई हैं कि जो torpedo की अब रेंज है वो काफी ज्यादा बढ़ा दी गई है। इसीलिए आप देखिए इसको स्मार्ट कहा जाता है, supersonic missile assisted torpedo test. For example जो आपका torpedo है इसकी जो रेंज होती है बहुत ही कम किलोमीटर्स की होती है, it can be sent to, but लेकिन जो अब आपका स्मार्ट टेस्ट है इसकी वजह से it can be sent to distance of the tune of almost thousand kilometres by the missile system from where the torpedo is launched. ये वाली क्षमता आपका स्मार्ट टेस्ट ऑफर करता है आपके नए टॉर्पीडोज को, और इसीलिए कहा जाता है कि हमारी जो सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी है वो काफी ज्यादा बढ़ जाती है। केवल इतना ही नहीं, अगर आप ये टेस्ट करते हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि इसके साथ में आपके पास काफी फ्लेक्सिबिलिटी भी ऑफर हो जाती है। यानी कि मान लीजिए आप आज अंडर वाटर फायर नहीं करना चाहते हैं, आप आज सरफेस के ऊपर से फायर करना चाहते हैं, या मान लीजिए अंडर वाटर आपने फायरिंग कर ली है, टॉर्पीडोज आपके पास खत्म हो गए हैं, उस केस में आपको ये वाला जो टेस्ट है वो काफी फ्लेक्सिबिलिटी ऑफर करता है, बिकॉज कल को हमारी जो क्षमताएं हैं वो इसकी वजह से काफी ज्यादा बढ़ सकती हैं। So these are few advantages जो कि स्मार्ट टेस्ट ऑफर करता है। एक बार रिपीट कर दूं कि ये टेस्ट अभी तक india ने मात्र दो बार किया है, दुनिया भर में बहुत ही कम देश हैं जो कि इस तरह के टेस्ट को एक्चुअली कंडक्ट कर सकते हैं। इसमें कई सारे DRDO की लेबोरेटरीज हैं जिसने इसके लिए अलग-अलग तकनीकों का विकास किया है। फॉर एग्जांपल डीआरडीएल है, उसके बाद जानी मानी लेबोरेटरी हैदराबाद की आरसीआई है, then A R D, A, A D R D E है जो कि आगरा में है, देन उसके बाद naval science and technology laboratory है जो कि विशाखापट्टनम में लोकेटेड है। इन सभी ने मिलकर के अलग-अलग तकनीकों को विकसित किया है फॉर द स्मार्ट टेस्ट। इसका जो लॉन्च था वो काफी बिल्कुल सही गया, कोई दिक्कत इसमें नहीं आई थी। मिसाइल के अंदर एक torpedo डाला हुआ था, पैराशूट सिस्टम डाला हुआ था, रिलीज मैकेनिज्म भी इसमें डाला हुआ था और सारी की सारी ट्रेजेक्टरी को कंप्लीटली मॉनिटर किया गया था by the electro optic telemetry system. तो इसमें कोई मेजर दिक्कत यहां पर नहीं आई थी। जो मिसाइल है it was launch from ground mobile launcher and it can cover a range of distances. Missile was also equipped with the state of the art millimetre wave seeker which provides high precision strike capability from a safe distance. तो ये सारी की सारी चीजें जो कि टिपिकली हमें हमारे DRDO की मिसाइल में देखने को मिलती हैं वो यहां पर भी एड ऑन करवाई गई थी। इस मिसाइल के लॉन्च के बाद जो DRDO के चेयरमैन हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी, इन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट किया और साथ में कहा system will further enhance the strength of our navy and promote self reliance in defence, harnessing of expertise and capabilities. Once again बोल दूं, ये वाला टेस्ट बाकी टेस्टों से काफी अलग है और इसीलिए काफी सिग्निफिकेंट माना जाता है। इसी नोट पे दोस्तों आपसे लेता हूं विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.